एक हजार रुपए की रेंज में पहले बहुत गिने चुने अच्छे Bluetooth earphones ऑप्शन थे, बट now days बहुत से अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल है। अगर आपको calling के लिए neckband चाहिए then हजार रुपए में आपको क्वाड माइक्रोफोन सेटअप वाले neckband मिल जाते हैं। gaming के लिए neckband चाहिए then थर्टी एम एस की काफी कम लेटेंसी वाले gaming Bluetooth earphones भी आपको हजार रुपए की प्राइस रेंज ऑफर कर देती है। Music, multimedia consumption, podcast सभी के बेस्ट बजट ऑप्शंस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों this video is all about top five best Bluetooth earphones under one thousand rupees in 2022। दोस्तों पांचवें नंबर पे आता है Mivi collar flash neckband. Mivi collar flash में आपको 10 mm के ऑडियो ड्राइवर्स मिलते हैं which offers you balance sound. देखो बेस आपको इस ईयरफोन में बहुत ही कम मिलता है बट वोकल्स बहुत क्लियर है। अराउंड 24 आवर्स का बैटरी बैकअप इस neckband में आपको मिल जाएगा। मीवी का ये neckband फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। 10 मिनट्स के चार्जिंग टाइम में आप 10 घंटे तक का प्ले टाइम एंजॉय कर सकते हैं। neckband में आपको I P x four की वाटर रेजिस्टिविटी सर्टिफिकेशन मिलती है, यानी हाँ फिजिकल एक्टिविटीज में भी आप इस neckband को यूज कर सकते हैं। देखो फिट के मामले में कोई कंप्लेन नहीं है, काफी शानदार फिट है इस neckband का, बट हाँ calling के लिए ये neckband रिकमेंडेड नहीं है। बिल्कुल एवरेज माइक क्वालिटी आपको मिलती है। ओवरऑल जैसा मैंने बताया ना, मीवी का ये Bluetooth ईयरफोन उन लोगों के लिए एक ऑप्शन है जिन्हें मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स खरीदने हैं। एग्जैक्टली वन थाउजेंड रुपीज का मीवी कॉलर फ्लैश neckband आपको मिल जाएगा। और दोस्तों इन सभी Bluetooth earphones की Buying Links आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, so you can check them out if you are interested. देखो यार एक हजार रुपए के बजट पे मैं wireless gaming बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता, because इस बजट पे wireless earphones में आपको लेटेंसी ही बहुत ज्यादा मिलती है। So while gaming high latency वाले earphones में ऑडियो डिले बहुत होता है, बट ये इकलौता ऐसा neckband है जिसे मैं हजार रुपए के बजट पे भी gaming के लिए रिकमेंड कर सकता हूँ। दोस्तों चौथे नंबर पे आते हैं पेट्रॉन जेड gaming ईयरबड्स। यार ये neckband आपको तभी खरीदना है जब आपको केवल gaming करनी है, because gaming oriented sound ये neckband आपको ऑफर करता है। ज्यादा बेस नहीं मिलेगा आपको, बट साउंड सेपरेशन बहुत अच्छी है। The best part is that इस neckband का gaming मोड 30 एम एस का लेटेंसी साउंड आपको ऑफर करता है। अब सही बताऊं ना, ये तो ऑन पेपर लिखा है, बट मैंने जब ये neckband टेस्ट करा तब 30 एम एस की लेटेंसी तो मुझे नहीं लगी, साफ बता रहा हूँ, बट अराउंड 35 टू 40 एम एस का लेटेंसी साउंड बड़े आराम से ये neckband आपको ऑफर कर देता है। लेटेस्ट Bluetooth 5.2 कनेक्टिविटी आपको मिलती है, सो पेयरिंग में तो भाई कोई इशू नहीं है। 10 एम एम के आपको ऑडियो ड्राइवर्स मिलते हैं which are tuned according to gaming sound. जैसा मैं बता चुका हूँ, थम्पी छोड़ो नॉर्मल बेस भी आपको नहीं मिलता, बट gaming के लिए जो साउंड सेपरेशन चाहिए होती है वो इस neckband में बहुत सही है। 200 एम एच की बैटरी वाला ये neckband अराउंड 25 घंटे का बैटरी बैकअप आपको ऑफर कर देता है। यार फास्ट चार्जिंग आपको नहीं मिलती, लगभग neckband पूरा चार्ज करने में घंटा भर लगेगा। I P x four का वाटर रेजिस्टिविटी सर्टिफिकेशन भी आपको मिल जाता है। यार माइक इस neckband का काफी सही है। यार टीममेट से बात करने के लिए आपको अच्छा माइक तो चाहिए ही। हाँ ऐसा नहीं है कि हजार रुपए की रेंज में सबसे बेस्ट माइक्रोफोन ही आपको इस neckband में मिलता है, ऐसा नहीं है, बट हाँ काफी अच्छी माइक्रोफोन क्वालिटी ये neckband आपको ऑफर करता है। पेट्रॉन का ये gaming Bluetooth ईयरफोन भी आपको वन थाउजेंड रुपीज का मिल जाएगा।
यार at number three we have boAt Rockerz two double five pro neckband. यार बोट के neckband तो आना ही थे, लगभग हर हफ्ते नया neckband आ जाता है। हजार रुपए की रेंज में बोट की तरफ से बहुत सारे Bluetooth earphones अवेलेबल है, but out of them these boAt Rockerz two double five pro earphones are best. यार मेनली इस neckband को मैं जिम में यूज करता हूँ बिकॉज यार बिल्ड क्वालिटी बिल्कुल एक तरफा है, बहुत ही ड्यूरेबल फील होता है ये neckband. साथ ही आपको I P X five का वाटर रेजिस्टिविटी सर्टिफिकेशन भी मिल जाता है। ये neckband है ना पूरा रबराइज्ड है, सो यार सही में काफी ड्यूरेबल फील होता है। बोट के इस neckband में आपको बतेरे कलर ऑप्शंस मिलते हैं, यार बहुत सारे कलर ऑप्शंस हैं। Bluetooth 5.0 कनेक्टिविटी वाला ये neckband 10 mm के आपको ऑडियो ड्राइवर्स ऑफर करता है। यार इस neckband में आपको best in segment bass quality मिलेगी। इन रियल यार बेस बहुत अच्छा है, बट इस neckband की सबसे बड़ी कमी है बैटरी बैकअप। यार केवल 10 से 12 घंटों का बैकअप आपको मिलता है, जो कि यार इन कंपैरिजन बहुत ही ज्यादा कम है। यार कंपनी 20 मिनट्स के चार्ज में अराउंड 4 घंटे का बैटरी बैकअप आपको ऑफर करती है एंड कंपनी ने इसे फास्ट चार्जिंग लिखा है। यार आधे घंटे में पूरे चार्ज होने वाले neckband भी है इस लिस्ट में। सो मेरे अकॉर्डिंग फास्ट चार्जिंग तो इस neckband में नहीं है। माइक्रोफोन क्वालिटी भी आपको ठीक ठाक ही मिलती है। ओवरऑल ये neckband मैं उन्हें रिकमेंड कर सकता हूँ जिन्हें एक तो पंची बेस चाहिए, सॉलिड बिल्ड क्वालिटी चाहिए एंड अगर आपको जिम रनिंग वगैरह के लिए एक neckband चाहिए हजार रुपए के आसपास, definitely then you can consider this one. Around one thousand rupees का ये neckband भी आपको मिल जाएगा। लिस्ट में नंबर 2 पे आते हैं Infinity JBL Glide 120 earphones and if you want a neckband जिसमें आप सही मायने में म्यूजिक को एंजॉय करना चाहते हैं then this neckband is for you. Punchy bass quality आपको मिल जाती है। This neckband offers you really clear vocals and 12 mm के बड़े ऑडियो ड्राइवर्स ये neckband आपको ऑफर करता है। This JBL neckband offers you dual equalizer mode and with the help of this mode you can switch sound quality between normal bass and deep bass. यानी for music lovers this one is an overall package. Other than sound quality Bluetooth 5.0 का चिपसेट इस neckband में अवेलेबल है। अराउंड 7 टू 8 आवर्स का बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा। This one is IPX5 water resistant and yes workouts में भी आप इस neckband को यूज कर सकते हैं, बट बिल्ड क्वालिटी मुझे इस neckband की इतनी अच्छी नहीं लगी। According to me this neckband is dedicated towards sound quality. Sound quality of this neckband is exceptionally good. Definitely you can check out this one for music purpose. This Infinity JBL Glide 120 neckband will cost you 1050 rupees. दोस्तों at number 1 we have a perfect neckband. Audio quality, microphone quality, latency सब कुछ इस neckband में आपको बैलेंस मिल जाती है। At number 1 we have Noise Sense Bluetooth earphone. Noise के इस neckband में आपको Bluetooth 5.0 कनेक्टिविटी मिलती है। 10 mm के आपको ऑडियो ड्राइवर्स मिलेंगे जो कि परफेक्टली ट्यून्ड है। बेस आपको अच्छा मिलेगा, ट्रेबल अच्छे है, वोकल्स भी काफी सही है। बस इस neckband की लाउडनेस थोड़ी कम लगी मुझे, बाकी इट्स गुड। 25 आवर्स का बैटरी बैकअप ये neckband आपको ऑफर करता है। 8 मिनट्स के चार्जिंग टाइम में अराउंड 8 आवर्स का बैकअप नॉइज neckband आपको ऑफर करने की क्षमता रखता है एंड इसे कहते हैं फास्ट चार्जिंग। IPX5 का वाटर रेजिस्टिविटी सर्टिफिकेशन भी आपको मिल जाएगा। वर्कआउट्स में भी यूज कर सकते हो। यार माइक इस neckband का काफी सही है। इनफैक्ट ये neckband आपको हजार रुपए की रेंज में बेस्ट माइक ऑफर करता है। काफी क्लियरली कॉल्स आप अटेंड कर पाओगे। अपने बजट से ये neckband थोड़ा महंगा है but trust me it's worth it. Noise Sense Bluetooth earphone आपको 1100 रुपीज का मिल जाएगा।
सो, ये वो सभी Bluetooth earphones हैं जो कि हज़ार रुपए के आसपास आते हैं, आपको अच्छी वैल्यू ऑफर करते हैं एंड अपनी इंडिविजुअल इंटेंशन के हिसाब से लिस्ट में से आप लोग कोई भी neckband खरीद सकते हैं। अगर हज़ार रुपए के बजट के आसपास टी डब्ल्यू एस earphones खरीदना चाहते हो देन यार राइट वाली वीडियो पे क्लिक करो। But for now that's it for today's video and as always I will meet you in the next one.